Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो में sail के ऊपर हम लोग बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों से दो रिक्वेस्ट रहेगी। पहली रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, सब्सक्राइब करके bell icon को हिट कर लीजिए ताकि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और दूसरी चीज़ कि अगर आप Demat Account या trading account open कराना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक उसके लिए भी दिया गया है, आप लिंक को देख सकते हैं, क्लिक करके upstox में Account ओपन कराना बहुत ही सिंपल है। ओके फ्रेंड्स, सो चलिए बात करते हैं Steel Authority of India Limited. Steel Authority of India Limited last trading session में अगर हम देखें दोस्तों तो ये sixty, sorry, ninety nine point nine zero के प्राइस के ऊपर ओपन हुआ, 98.25 का लो बनाया और 101.45 का हाई भी बनाया। एनएसई के ऊपर total volume four crore thirty seven lakh sixty nine thousand nine hundred sixteen trade किया गया, जिस जहां मार्केट कैप है 41,098 करोड़ रुपए। Steel Authority of India Limited का 52 वीक लो 67.60 का और हाई है 151.30 का। दोस्तों, अगर हम लेटेस्ट दिसंबर क्वार्टर तक देखें तो प्रमोटर्स यानी भारत सरकार की जो इसमें अंदर होल्डिंग है 65% है, F I I's four point four one percent और D I I's ten point five nine percent और पब्लिक के पास 20% की स्टेक है। दिसंबर क्वार्टर में 25,246 करोड़ की सेल्स करी गई थी। अदर इनकम सोर्सेज से 151 करोड़, टोटल इनकम इनकी two twenty five thousand three hundred ninety eight crore की हो जाती है। दिसंबर क्वार्टर में टोटल बॉटम लाइन देखें तो 1,347 करोड़ का नेट प्रॉफिट आया था। इस बार इनका एक्सपेंस काफ़ी बढ़ गया था, 20,850 करोड़ सितंबर में था, लेकिन दिसंबर में ट्वेंटी थ्री थाउजेंड तेईस हज़ार दो सौ सत्तावन करोड़ रुपए। राइट, चलिए बात करते हैं दोस्तों अपडेट की। तो देखिए, Steel Authority of India Limited के अंदर सबसे पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि डिलीवरी स्टेटस क्या रहा लास्ट ट्रेडिंग सेशन में कंबाइंड बेसिस पे। तो दोस्तों डिलीवरी के लिए हम टेक्निकल्स के डिलीवरी वाले कॉलम में जाएंगे और देखेंगे क्या सिचुएशन है। देखिए, 22 मार्च को टोटल डिलीवरी 22% के आसपास की है, आप देख सकते हैं। क्वांटिटीज़ वाइज देखना चाहें तो देख सकते हैं four crore sixty two lakh fifteen thousand one hundred quantities की ट्रेडिंग, जिसमें one crore two lakh seventy five thousand six hundred ten quantities की डिलीवरी, यानी परसेंटेज ऑफ डिलीवरी है 22.2%। अब स्टेक होल्डर्स के लिए एक बहुत ही बढ़िया खबर है, आप सभी स्टेक होल्डर्स के लिए बहुत ही खुशी की खबर है, तो मैं चाहूँगा कि आप पूरा ध्यान से सुनिए। देखिए, Steel Authority of India Limited ने सेकंड इंटरिम डिविडेंड आप सभी लोगों के खुशी के लिए इसने देने की, देने के लिए मन बना लिया है। और इवन इसने तो आपको लोगों को पता होना चाहिए रिकॉर्ड डेट भी सेट कर दिया है। रिकॉर्ड डेट वो डेट होती है जिस डेट को कंपनी या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन डिसाइड करता है कि कौन-कौन से स्टेक होल्डर्स उसके उस पर्टिकुलर बेनिफिट को अवेल कर पाएंगे।
दोस्तों, आपको पता होना चाहिए Steel Authority of India Limited देश की बहुत बड़ी स्टील मेकिंग कंपनीज में से एक है। Steel Authority of India Limited ने ये खबर देख सकते हैं, पिछले कुछ दिनों आई थी कि इन्होंने 25% जो है इसके paid up equity share capital का डिविडेंड पे करने जा रहे हैं 2.50 रुपीज़ पर शेयर, यानी ढाई रुपये का डिविडेंड आपको देने जा रही है कंपनी। एक शेयर अगर आप ओन करते हैं तो आपको ढाई रुपये उसके बदले मिलेंगे, राइट। तो दोस्तों आप देखिए यहाँ पे इसको लेकर के जो रिकॉर्ड डेट है 29 मार्च 2022 है। देखिए यहाँ पे 29 मार्च 2022 ये डेट है जिस दिन कंपनी देखेगी, पता करेगी, जांचेगी कि कौन-कौन से उसके Shareholders इसके इस डिविडेंड के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। दोस्तों आपको बताना बताना चाहूँगा Steel Authority of India Limited देश की सबसे बड़ी, it is one of the largest, देश, देश की सबसे बड़ी स्टील मेकिंग कंपनीज में से एक है, राइट। और C P S E, C P S E का मतलब क्या होता है? C P S E का मतलब होता है सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस। महारत्ना में से ये एक है और इसकी जो कैपेसिटी है स्टील प्रोड्यूस करने की बहुत हाई है। इसके पाँच इंटीग्रेटेड, जी हाँ, zero five, zero five, zero five integrated plants हैं और 3 स्पेशल स्टील प्लांट्स हैं अलग-अलग लोकेशन में, अ, इंडिया के अंदर, ईस्टर्न इंडिया और सेंट्रल रीजन्स ऑफ इंडिया के अंदर सिचुएटेड हैं। और ख़ास बात यह है कि ये सारे लोकेशंस इनके रॉ मटेरियल के जो सोर्सेज हैं, डोमेस्टिक रॉ मटेरियल सोर्सेज के काफ़ी करीब है। तो एक और अच्छी बात है कि लॉजिस्टिक्स का जो इनका खर्चा है वो कम पड़ेगा, यानी रॉ मटेरियल्स को जो, अ, फर्नेसेस हैं वहाँ तक ले जाने में कम समय लगेगा, कम कॉस्ट लगेगी और बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, इंडियन गवर्नमेंट इसके अंदर 65% की स्टेक ओन कर रही है दिसंबर 31 2021 के आखिरी समय तक, यानी थर्ड क्वार्टर तक। अब देखना होगा फोर्थ क्वार्टर का क्या डेटा अपलोड होता है आने वाले कुछ दिनों के बाद। Right friends, so this was the news regarding, uh, SAIL, that is Steel Authority of India Limited. तो दोस्तों ये खबर अगर आपको अच्छी लगी हो तो Support करने के लिए इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं एंड टेक केयर।